हाई एवरिवान दोस्तों कैसे हैं आप सुलोग आई होप अच्छे ही होंगे तो गाइस आज बहुत ही ज्यादा बारिश हो रही है और मैं सुबह से काम करकर ठक गया हूं घर का इसलिए मैं में धोड़ी शत्री लेकर बाहर के यह निकला कि चलो थोड़ा घूमने जाएं है और मौसम काफी ठीक ठाक है तो यह देख लिए बीए यह पीड़ पॉधों का इस्फ़ा सिलसिल है काफी हरां भरा हो गया है यह देखिये गाईस कि पुभड़ों का रांग ने अच्छा हो गया और बारिश भी देख सकते हैं आप काफी मतलों अभी थोड़ी सलो होई है वैसे काफी तेज़ चलती तो मैंने सोचा ही चलो अपने सब्सक्राइबर्स को बताएं कि आज बारिश हो रही है काफी ज्यादा ऐसा ही हम थोड़ा बाहर चलते हैं सड़क की और इस सड़क की और जाने में मुझे तूर थ्री मेंट्स लगेंगे इसलिए बते हम जालते हैं सड़क की और ठोडा उधर दिख आता हूं मैं आपको मोसब का के तना अच्छ हुआ कि मोसम भी काफी अच्छा है इधर अपको सच एक बत है मैं बात और बाद देख्णा शाबन। अभी कैसा है सब महिं देख़े हैं वाएज यह देखी। अब बाहर की और वाव तो आप देख सकते हैं यह देख जीजे अब बारिश कितनी ज्यादा हो रही है इधर भी और मुझे लगता है यहां पर वेट का नहीं चाहिए यहां पर आगर वेट काते हैं थोड़ा इसलिए अभी सड़क की और नहीं जाएंगे सड़क जाएंगे थोड़ा वेट करके अभी बारिश काफी ज्यादा हो रही है इधर से भी देखते हैं थोड़ा अरे अरली टाइप किदर से हैं गाइस वैसे बंसपती जो है काफी अच्छी और सुहाब निसी होगी है बारिश क कारण जो नमी होती है मिटी वगरा की नमी वो बैट सी गई है तो वसे लिए अभी देख लीजिए मैं यहां पर हूँ यहां पर भी बीड़ा होता है काफी अच्छा और उपर में यह देख लीजिए च्छड जो वो ढगनी लिए तो यहां से भी मतलब ठीक है था यहां से थोड़ा आनंद लेते हैं इसका और आप मौसम गाइस काफी अच्छा है कि रोमांटिक मौसम है वाई यह देख लीजिए गाइस कि इतना हो रहा है वो मौसम ऐसे काला काला सा हुआ पड़ा है बादल उनके करके थोड़ा अंधेरा च्छा रखा है इधर देखिए इधर देखिए काइस कितनी बादल हो पड़िया है इधर और मैं हूँ यहां बसरा बिल्कुल कि अग्याइस मैंने सोचा क्योंना आनंद लिया जाए बारिश का मुझे नहाना भी साथ बारिश में है बट अब नहीं बारिश इसमें ठंड लगने लगी आए इस रहने तो अभी नहीं आएंगे अगर मूड किया तो नहाँ जरूर लेंगे तो अभी तो नहीं है वैसे हवा बहुत चल रही है आप देख सकते हैं यह पेड़ पौदे जो हैं कैसे हिल रहे हैं काफी हवा चल रही है मेरे ख्याल से आपको आवाज मेरी क्लिए रही होगी कि नहीं बट हवा का जो प्रेशर है काफी तेज हो चुका है और मुझे लगता है कि अब मुझे सड़क की और नहीं जा पाऊंगा तो देखते हैं थोड़ा अंदर चलते हैं चाहे वगरा पीते हैं कि में सुबह कर टाइम था और मैं निकल पड़ा यहां पर मैंने सोचा कि चलो सब्सक्राइबर को दिखा द buffalo आएफ है फिनने ये इतने इस हाल्य हमने प्म्हे आपना शत्री कि जे देखे ही अ फाली मेने शत्री और अंधेरा भी हो गया था और गाई कि फिनंग वह की माम बरें अप्तिर प्लोच कि सेनक्लीं हो ओर तर गार थे के जोरिषी ुश्यए उसailable हिए कि और देखते हैं क मेरे तरफ ही आ रहा है तो गाइस आपने देखी लिया कि बारिष जो है काफी तेज उल पड़ी है और मैं यहां पर खड़ा आनदी लेग जा रहा हूं बारिष का मज़ा ले रहा हूं पूरा इस देली यह और मेरे छत्री बूप उपने लगए वह बाई यह कैसे है तो यह देखिए है छत्री कि अधिए इसका है चत्री कैसी हो गया फिर मुझे लगता है इसे सीजा करना पड़े गाए यह देखिए गाईज वह धिया चत्री मेरी सीधी और अब निकलते हैं घर जाते हैं चाय बगरा पीते हैं और अराम से पकोड़े पुगड़े बनवाते हैं कुछ बारिस में पकोड़े और चाय का मज़ा ही कुछ और है